फाइनली दोस्तो बॉल्यूट के खिलाडी भाई या अक्षे कुमार की सबसे मच अवेटेट फिल्म पृतिविराज को रिलिज वैज दो दिन पूरे हो चुके हैं और इन दो दिनों में इस फिल्म ने इंडियन बॉक्स आफिस पर कितने रिकोर्ड्स को तोड़ दिया है इस फिल्म का जो कलेक्शन है वो कितना हो चुका है और क्या ये फिल्म बॉक्स आफिस पर हिट हुई है सूपर हिट हुई है या फिर हुई है फ्लॉप ये इस वीडियो में हम जानने वाले हैं तो वीडियो को लाश्ट दक जरू देखेगा अगर आप भी बॉल्यूट के खिल 200 करोट रुपे इस फिल्म का बजट रखा गया है जो कि इस फिल्म को देखने के बाद आपको लग जाएगा कि इस फिल्म का बजट इतना जादा क्यों है इस फिल्म के ग्रेंड सेट्स इस फिल्म के विजवाल्स इस फिल्म का म्यूजिक और इस फिल्म की लोकेशन्स काफ शुतो शाणा ने और इन तीनों के ही बेहतरिन केरेक्टर्स को देखने के बाद आपको गुजबंस आ जाते हैं। करते हुए इस फिल्म में जिस तरह का जबरजस्त काम किया है। उसके बाद दोस्तो ये फिल्म में इंडिया सिनेमा की one of the most favorite फिल्म बन चुकी है। आकड को ही पार कर पाया है। और बॉक्स आफिस पर आज अपने दूसरे दिन एडवांस में ही लगबख 6 करोड रुपे के आखड को पार कर चुकी है। तो वहीं दोस्तो मौर्निंग में ही आज इस फिल्म की जो occupancy है वो कल से 10% जादा है। यानि कि आज ये फिल्म मौर्निंग में 30% की occupancy के साथ ओप और नाइट में इस फिल्म के लगबख 70% से जादा हॉसफुल हो चुके हैं। इससे दोस्तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अक्षे कुमार की इस फिल्म को लोग जितना गिराने की कोशिश कर रहे हैं। उतना जल्दी दोस्तो ये फिल्म में इंडियन बॉक्स आफिस प कर चुका होगा। अक्षे कुमार के इस फिल्म को हिट होने के लिए कम से कम 2500 करोड रुपई कमाई करनी है और जिस तरह से ओडियन्स के रिव्यूस इस फिल्म को मिल रहे हैं। क्रेटिक्स ने भी इस फिल्म को बहतरिन फिल्म बताया है। उसके बाद दोस्तो ये फिल्म बॉक्स आफिस पर एक लंबी रेस का घोड़ा साबित होने वाली है और इस साल की वनबद टॉप ग्रोसर बनने वाली है। आपको क्या लगता है दोस्तो महराज समराट प्रित्विराज चोहान के उपर बनाए जा रही इस फिल्म को आप लोगों को देखना चाहिए या न नहीं हमें अपनी राय कमेट करना बिल्कुल ना भूलेगा और बॉक्स आफिस बॉलिडर साउस से जुड़ी सभी वड़ी अपडेट्स के लिए आपके अपने चैनल रिवीव बाजार को सब्सक्राइब जरू कीजेगा धनिवाद जेहिं जे भारत